चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको बना बताने वाला हूँ टेक्निकल जो एग्जाम होने वाला है एनसीएल का, उसके मैं 50 क्वेश्चन बताने वाला हूँ। उसे हम बोला है सुपर अर्धशतक। आज हम 50 क्वेश्चन करेंगे। तो दोस्त जो पहला क्वेश्चन हमारा है ये है, हाई स्पीड स्टील में टंगस्टन, क्रोमियम और वेनेडियम का क्या रेशियो रहता है। तो दोस्त इसका आंसर जो रहेगा वो फर्स्ट आंसर राइट आंसर होगा। इसमें 18% जो होता है टंगस्टन होता है, सी डब्ल्यू बोलते हैं, और इसमें 4% जो होता है वो क्रोमियम होता है और 1% वेनेडियम होता है। Tungsten, chromium, vanadium, W, C R और वी, 18%, 4% और 1%। इसमें एक रेशियो और होता है जिसको हम 22 4 1 कहते हैं। एक रेशियो रहता है जिसमें 14 4 1 कहते हैं। तो दोस्त इसमें जो हमारा 18 4 1 वाला जो रेशियो होता है ये नॉर्मल रेशियो होता है, ये अधिक यूज होता है। ये पहले नंबर पर क्वेश्चन डालने का दोस्त मेरा मतलब ये है कि मैंने कोई पहले एक वीडियो बनाया था, उसमें मेरी मिस्टेक से इसमें रेशियो थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया था, मिस्टेक से लिख गया था। तो कुछ लोगों ने उसमें कमेंट्स किया था कि ये गलत हो गया है। तो दोस्तों आप किसी किताब या किसी टीचर में गलतियाँ मत निकालिए, आप उसमें गलती हो जाती है, मिस्टेक से हो जाती है, तो आप गलतियाँ निकालोगे तो आपको ही घाटा है। आप उसमें से अच्छाइयाँ लीजिए। मैंने मिस्टेक को सुधार कर लिया है और मैंने इस क्वेश्चन को दोबारा से आपको बता दिया है, तो आप सीखिए। 18%, 4% और 1%, 18 4 1 होता है जो नॉर्मल रेशियो होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। एसिटिलीन एक फ्यूल गैस है, इसमें कार्बन और हाइड्रोजन जो होता है, ये जो हमारी एसिटिलीन होती है उसमें कार्बन हाइड्रोजन रहता है, क्योंकि हमारा सूत्र जो एसिटिलीन का होता है वो सी टू एच टू होता है। सी का मतलब होता है कार्बन और एच का मतलब होता है हाइड्रोजन। तो हमें ये बताना है कि इसमें क्या कितना परसेंट कौन सी चीज़ होती है। 80% तो कार्बन होगा या 92.3% कार्बन होगा या 90.8% कार्बन होगा या 85% कार्बन होगा। तो दोस्त मैं ये बात बताने वाला हूँ आपको कि जो हमारी एसिटिलीन गैस होती है इसमें कार्बन की मात्रा ज़्यादा रहती है, हाइड्रोजन की मात्रा कम रहती है। तो कार्बन की मात्रा ज़्यादा रहती है तभी तो उससे धुआं निकलता है। तो हमारी जो कार्बन की मात्रा ज़्यादा रहती है तो हमारा बी आंसर राइट आंसर होगा, 92.3% कार्बन होता है। और जब 92.3% को हम 100 में से माइनस करेंगे तो हमारा 77.7 बच जाएगा, वो हाइड्रोजन होगा। तो हमारा सेकेंड आंसर जो होगा वो राइट आंसर हो जाएगा। एसिटिलीन का रासायनिक सूत्र अभी अभी मैंने बता दिया है कि एसिटिलीन का जो सूत्र होता है वो सी टू एच टू होता है। इसमें कार्बन और हाइड्रोजन रहते हैं। कार्बन का सी होता है और हाइड्रोजन का एच होता है। कार्बन का जो सी होता है ये हमारी जॉब की सतह को हार्ड करने का काम करता है और हाइड्रोजन जो होता है ये हीट देने का काम करता है जब हम केस हार्डनिंग करते हैं। ऑक्सी एलपीजी फ्लेम का तापमान क्या होता है? तो दोस्त जो फ्लेम होता है उस फ्लेम के बारे में बताना चाहता हूँ। जिस तरीके से जब टॉर्च से इस प्रकार की आग निकलती है, इस तरीके से आग जलती है, ये मान लीजिए ये टॉर्च है, तो आग जलती है तो इसे हम फ्लेम कहते हैं, जो आगे लौ के रूप में जलता है ये फ्लेम कहा जाता है। तो हमारी फ्लेम जो है कई आग से जलती है, जिस प्रकार से एसिटिलीन वाली फ्लेम जो होती है उसे एसिटिलीन फ्लेम कहते हैं, जो मीथेन गैस से जलती है उसे मीथेन फ्लेम कहते हैं, जो एलपीजी से जलती है एलपीजी फ्लेम कहते हैं। वो सबका टेम्परेचर अलग अलग होता है। तो मैं इधर एक बात बताने वाला हूँ आपको कि जो एलपीजी फ्लेम होती है उसका टेम्परेचर क्या होता है। तो दोस्त सबसे पहले मैं इसका आंसर आपको बता दूँ, इसका जो एलपीजी फ्लेम होती है इसका आंसर जो होता है सत्ताईस सौ से अट्ठाईस सौ डिग्री सी होता है। लेकिन एसिटिलीन फ्लेम का टेम्परेचर कितना होता है? तो दोस्त एसिटिलीन फ्लेम का टेम्परेचर जो होता है वो इकतीस सौ से तैंतीस सौ डिग्री सी होता है। अब इसमें बचा हमारा कौन सा फ्लेम, इसमें बचा कोल गैस फ्लेम। तो कोल गैस फ्लेम का टेम्परेचर तो सबसे कम होता है, लगभग 1800 से 2000 डिग्री सी टेम्परेचर होता है। एक मीथेन गैस फ्लेम होती है जिसका टेम्परेचर लगभग 2700 या 2600 डिग्री सी होता है। तो इसका आंसर जो था वो 2700 से 2800 इसका आंसर होगा। फ्लैट ड्रिल निम्न में से किस धातु के बनाए जाते हैं? दोस्त जो हमारे ड्रिल होते हैं वो कई प्रकार के ड्रिल होते हैं, जैसे ट्विस्ट ड्रिल होता है, स्ट्रेट फ्लूटेड ड्रिल होता है, एक फ्लैट ड्रिल होता है। तो दोस्त जो पुराने समय में हमारे ड्रिल बना करते थे उस प्रकार से राउंड रॉड से बनाए जाते थे और आगे इस प्रकार से चपटा कर देते थे, इस प्रकार से चपटा कर देते थे तो उन्हें हम फ्लैट ड्रिल कहते थे। तो फ्लैट ड्रिल किसके बनाए जाते हैं? तो फ्लैट ड्रिल किसके होना चाहिए दोस्तों? फ्लैट ड्रिल जो होते थे वो अधिक स्पीड में नहीं चला करते थे, तो ये हाई कार्बन स्टील के बनाए जाते थे। तो इसका B answer high carbon steel होगा, क्योंकि इसको बहुत तेज़ गति से नहीं चलाया जाता है। यदि तेज़ गति से तो चलाया जाता होता तो इसका आंसर हाई स्पीड स्टील होता, लेकिन इसका आंसर फ्लैट ड्रिल जो होता है कम स्पीड में चलता है, इसलिए इसका आंसर हाई कार्बन स्टील होगा। अब हमें बताना है कि फ्लैट ड्रिल का एंगल क्या होता है। तो अभी अभी मैंने आपको बना के दिखाया था कि फ्लैट ड्रिल को इस तरीके से आगे से 90 डिग्री के कोण में इस प्रकार से चपटा कर देते हैं, तो इसका एंगल जो होगा 90 डिग्री होगा। इसका जो पॉइंट एंगल होता है वो 90 डिग्री होता है। नॉर्मली जो हमारा ड्रिल होता है उसका पॉइंट एंगल जो होता है 118 डिग्री होता है, उसे हम ट्विस्ट ड्रिल के नाम से जानते हैं। लेकिन जो हमारा फ्लैट ड्रिल है इसका एंगल 90 डिग्री होगा। ट्विस्ट ड्रिल की टेपर सेंक बनी होती है। जो हमारा ट्विस्ट ड्रिल होता है जिसमें इस प्रकार से ट्विस्ट फ्लूट कटे रहते हैं, इस तरीके से फ्लूट होते हैं, तो उसके ऊपर मशीनें पकड़ने के लिए जो सेंक बनी रहती है, इस सेल्फ होल्डिंग टेपर होता है इसमें। तो इसमें दोस्त कौन सा टेपर होता है? इसमें मोस्ट टेपर होता है, सेल्फ होल्डिंग टेपर, जो एम टी वन से एम टी सिक्स तक यूज होते हैं। जो मशीन के स्पिंडल में जो मोस्ट टेपर होता है उसमें अपने आप होल्ड हो जाता है। क्यों होल्ड हो जाता है? क्योंकि मोस्ट टेपर में सेल्फ होल्डिंग का प्रॉपर्टी होती है, इसलिए अपने आप होल्ड हो जाता है। निम्न में कौन सा ग्राइंडर व्हील का तत्व नहीं है? ग्राइंडर व्हील जो बनाया जाता है वो कई तत्वों से मिलकर बनाया जाता है। मैं तत्व बता देता हूँ उसमें कौन कौन से तत्व होते हैं। जैसे एब्रेसिव होता है, बिल्कुल होता है, क्योंकि जो छोटे छोटे कण होते हैं जो घिसाई का काम करते हैं उन्हें हम एब्रेसिव कहते हैं। जो बॉन्ड होता है इन छोटे छोटे कणों को जो पकड़ता है जो उन्हें हम बॉन्ड कहते हैं, तो ये भी होता है। स्ट्रक्चर होता है, बिल्कुल स्ट्रक्चर भी होता है, यानी जो कणों के बीच में जो हमारे एब्रेसिव के जो कण होते हैं उनके बीच में जो गैप होता है उसे हम स्ट्रक्चर कहते हैं। तो हमारे तीन हो गए, तो हमारा कंपनी का नाम जो होता है तत्व में नहीं आता है, तो हमारा इसका डी आंसर राइट आंसर हो जाएगा।
एल्युमिनियम ऑक्साइड का हार्डनेस क्या होती है? तो दोस्त जो हमारे जो एल्युमिनियम ऑक्साइड और सिलिकॉन कार्बाइड जो हमारे दो एब्रेसिव होते हैं तो उनकी हमें हार्डनेस बतानी है। तो एल्युमिनियम ऑक्साइड की हार्डनेस कम होती है लेकिन उसकी मजबूती अधिक होती है। तो एल्युमिनियम ऑक्साइड की जो हार्डनेस होगी वो 9.6 होगी और सिलिकॉन कार्बाइड की स्ट्रेंथ तो कम होती है लेकिन हार्डनेस अधिक होती है तो 10 हो जाएगी। तो आपको इन दोनों को ध्यान रखना है, एल्युमिनियम ऑक्साइड की स्ट्रेंथ अधिक होती है, हार्डनेस कम होती है और सिलिकॉन कार्बाइड की स्ट्रेंथ कम होती है और हार्डनेस अधिक होती है, इसकी वैल्यू 10 होती है। जिस तरीके से रॉट आयरन में हार्डनेस कम होती है लेकिन स्ट्रेंथ उसकी अधिक होती है, रॉट आयरन मजबूत होता है। ग्रीन सिलिकॉन कार्बाइड का क्या सिंबल है? तो दोस्त सिलिकॉन कार्बाइड जो होता है उसको कार्बाइड है, इसमें देखिए कार्बाइड तो हम सी से दिखाते हैं, लेकिन जब इसमें ग्रीन शब्द आ गया तो इसका जी सी सिंबल हो जाएगा। तो ये ग्रीन सिलिकॉन कार्बाइड जो होता है वो कार्बाइड का सी हो जाएगा और ग्रीन का हो जाएगा जी, इसलिए इसका जी सी साइन राइट आंसर होगा। सिलिकॉन कार्बाइड को किस प्रकार के एब्रेसिव व्हील के लिए उपयोग करते हैं? यानी कि सिलिकॉन कार्बाइड जो होता है, तो अभी अभी मैंने बताया है एल्युमिनियम ऑक्साइड और सिलिकॉन कार्बाइड। तो एल्युमिनियम ऑक्साइड जो रहता है वो ए से रहता है, सिलिकॉन कार्बाइड सी से रहता है। तो एल्युमिनियम ऑक्साइड सॉफ्ट था तो इसे हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ वाली धातुओं के लिए यूज करते हैं, और सिलिकॉन कार्बाइड जो होता है इसकी स्ट्रेंथ कम थी, इसको लो टेंसाइल स्ट्रेंथ के लिए यूज करते हैं। हार्ड तो होता है लेकिन इसमें स्ट्रेंथ अधिक नहीं होती है सिलिकॉन कार्बाइड, इसलिए लो टेंसाइल स्ट्रेंथ वाली जो धातुएँ होती हैं उनको घिसने के लिए हम सिलिकॉन कार्बाइड का यूज करते हैं। मीट्रिक प्रणाली में फीलर गेज की पत्तियों के सेट में पाए जाते हैं। जो हमारा फीलर गेज होता है उसमें कई प्रकार के सेट होते हैं, जिसमें पत्तियों की गिनती जो होती है वो अलग-अलग होती है। तो मीट्रिक प्रणाली में जो पत्तियों की संख्या होती है वो 9, 12 और 13 होती है। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि पहला जो सेट हमें मिलेगा उसमें 9 पत्तियां रहेंगी, दूसरा सेट रहेगा उसमें 12 पत्तियां रहेंगी, तीसरा सेट रहेगा उसमें 13 पत्तियां रहेंगी। जो हमें यूज करना है उसको हम यूज कर सकते हैं। फीलर गेज की प्रत्येक पत्ती पर उसका साइज लिखा जाता है। तो यह साइज किससे लिया जाता है? तो दोस्त आप समझ गए होंगे कि फीलर गेज से दो पार्टों के बीच का गैप चेक करते हैं, और गैप चेक करने के लिए इसीलिए हम इसे थिकनेस गेज कहते हैं। इस गेज का नाम क्या होता है दोस्त? इस गेज का नाम है थिकनेस गेज। दोस्त थिकनेस गेज नाम है, थिकनेस का मतलब होता है मोटाई, तो मोटाई तो इसका साइज पत्ती की मोटाई से लिया जाता है, क्योंकि जब जितनी मोटी पत्ती गैप में जाएगी उसका गैप जिस तरीके का होगा, पतली पत्ती जाएगी यानी उसका गैप कम है, मोटी पत्ती जाएगी उसका गैप अधिक है। तो ये पत्ती की थिकनेस से हम पता करते हैं। फीलर गेज से ज़्यादा क्लियरेंस जब होता है, यानी कि कोई गैप अधिक है उसमें फीलर गेज जो है ज़्यादा क्लियरेंस हमें चेक करना है, यानी कि दो पार्टों के बीच में गैप अधिक है, मान लीजिए पार्ट है तो एक पत्ती इसमें लूज आ रही है, ढीली आ रही है, तो उसमें हम दो या दो से अधिक पत्तियों को जोड़कर लगा सकते हैं, उन पत्तियों की थिकनेस को हम जोड़ देंगे तो टोटल साइज हो जाएगा। तो इसका सी आंसर सही आंसर होगा, दो या अधिक पत्तियों को एक साथ गैप में डालकर गैप को चेक करते हैं।
फीलर गेज की पत्तियां डॉट डॉट धातु की बनी होती हैं, यानी हमारा जो फीलर गेज होता है उसकी पत्तियां किसकी बनी होती हैं? तो दोस्त carbon steel, high carbon steel और फोर्ज स्टील, इसकी पत्तियां हम नहीं बनाएंगे क्योंकि ये बहुत हार्ड होते हैं। ये पत्तियां हार्ड होने से हमारे जॉब को क्या कर सकती हैं, काट सकती हैं। तो इसको स्प्रिंग स्टील से बनाया जाता है ताकि इन पत्तियों में हल्का सा स्प्रिंगनेस का गुण भी रहे। हैंड टेप की पॉइंट की तरफ कुछ चूड़ियाँ टेपर होती हैं, यानी दोस्त जो हमारे टेप सेट होता है, एक टेप सेट में तीन टेप होते हैं, तो उन तीन टेपों को क्रमानुसार चलाया जाता है। पहले हम फर्स्ट टेप को चलाते हैं, फिर सेकंड टेप को चलाते हैं और फिर थर्ड टेप को चलाते हैं। तो इसमें जो हमारा चूड़ियाँ टेपर होती हैं तो टेपर एंगल बनता है। तो जो टेपर एंगल बनता है वो अलग अलग टेप का अलग अलग टेपर एंगल होता है, जिसमें ज़्यादा चूड़ियाँ टेपर रहती हैं पहले वाले में उसका टेपर एंगल कम होता है, जब और कम चूड़ियाँ होंगी तो टेपर एंगल और बढ़ जाएगा, जब एक ही चूड़ी टेपर होगी तो उसका टेपर एंगल सबसे ज़्यादा होगा। तो देख लीजिए इसमें टेपर एंगल हम देख लेते हैं। देखिए इसमें तो क्रमानुसार सारे दिए गए हैं, तो इस टेपर एंगल को हमें लगभग डबल का अंतर रहता है, तो चार का डबल लगभग दस हो रहा और दस का डबल बीस हो रहा, तो ये इसका बी आंसर राइट आंसर होगा। जैसे चार का डबल आठ होता है लेकिन दस दिया गया है और दस के बाद बीस दिया गया है और किसी में डबल नहीं हो रहा है, जैसे दस का डबल बीस हो रहा है, इसलिए इसका बी आंसर राइट आंसर होगा, क्योंकि जो चूड़ियों की टेपरनेस होती है वो जस्ट डबल होती हुई चली जाती है। जैसे एक में दस चूड़ी टेपर है, इसमें चार चूड़ी टेपर है, में एक में एक चूड़ी टेपर है, तो उसमें जो टेपरनेस हो रही है वो जस्ट आधी आधी हो रही है, इसलिए एंगल जो है जस्ट डबल होते चले जाएंगे। तो फर्स्ट टेप जो होगा वो चार डिग्री का टेपर कौन बनाएगा, सेकेंड टेप जो है वो दस डिग्री का बनाएगा और थर्ड टेप जो होगा वो बीस डिग्री का टेपर एंगल बनाएगा। टेप निम्न में से धातु के बनाए जाते हैं, यानी जो टेप होते हैं वो किस धातु के बनाए जाते हैं? तो टेप जो दोस्त रहते हैं ये हाई कार्बन स्टील का रहता है हमारा और हाई स्पीड स्टील का रहता है। हम तो इसमें से देख लेंगे जो मशीन से चलेगा वो हाई स्पीड स्टील का होगा और जो हैंड टेप होगा वो हाई कार्बन स्टील का। आप देख लीजिए इसमें तो इसमें माइल्ड स्टील हो नहीं सकता, कास्ट स्टील हो नहीं सकता, कार्बन स्टील भी नहीं हो सकता। अब इसमें दो में से हमें एक लगाना है तो हमारा आंसर जो होगा वो high speed steel right answer हो जाएगा। बॉटमिंग टेप से डेड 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 डैश कितनी चूड़ियाँ चैम्फर होती हैं, यानी जो बॉटमिंग टेप होता है अभी अभी मैंने बताया है कि जो फर्स्ट टेप, सेकंड टेप और थर्ड टेप होता है, तो थर्ड टेप जो होता है इसकी चूड़ियाँ कम चैम्फर रहती हैं, अर्थात ये पूरे बॉटम तक, बॉटम बॉटमिंग का मतलब होता है बॉटम तक, पूरे नीचे तक, अंदर तक, पूरी गहराई तक चूड़ियाँ काट देता है, इसीलिए हम इसे बॉटमिंग टेप कहते हैं। थर्ड टेप को बॉटमिंग टेप कहते हैं। तो थर्ड टेप में जो चूड़ियाँ चैम्फर होती हैं वो कम चूड़ियाँ चैम्फर होती हैं, तो छः से दस गलत हो जाएगा, आठ से दस गलत हो जाएगा, चार से छः गलत हो जाएगा, एक से दो इसका right answer D answer right answer हो जाएगा, क्योंकि थर्ड टेप को बॉटमिंग टेप के नाम से जानते हैं।
की धातु के टुकड़े की बनी होती है, इसे शाफ्ट और हब के बीच में डेडस फिट किया जाता है। इसका मतलब पहले वाले जो चीज़ लिखी गई है इसका कुछ मतलब नहीं है, ये तो हमें बता रहा है कि की जो होती है वो चाबी होती है, वो धातु के टुकड़े से बनी होती है। मेन हमारा फोकस है शाफ्ट और हब के बीच में से कैसे फिट किया जाता है। तो दोस्त जो हमारे इस तरीके से कोई शाफ्ट है तो इसमें चाबी इस तरीके से फिट की जाती है किसी भी शाफ्ट के ऊपर। तो देख लीजिए इसमें शाफ्ट का अक्ष ये बीच में जा रहा और चाबी का अक्ष भी बीच में जा रहा है, तो यानी देखो ऐसे ऐसे जा रहे हैं। तो इसमें हमारी चाबी जो होती है शाफ्ट के अक्ष के समांतर फिट की जाती है। तो देख लेते हैं पहले ऑप्शन में ये लंब रूप में पहला गलत हो जाएगा, शाफ्ट की धुरी के साथ समांतर, तो इसमें दूसरा आंसर राइट आंसर हो जाएगा, तिरछा गलत हो जाएगा और सभी तो हो नहीं सकता, तो इसका सेकेंड आंसर जो है बी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। सैडल की को फिट करने के लिए की वे काटी जाती है, यानी जो चाबी जो हमारी रहती है तो दो रहती हैं, एक होती है शंख की, मैं बता देता हूँ शंख की, और दूसरी होती है सैडल की। तो दोस्त शंख की और सैडल की हमसे कैसे समझेंगे, तो शंख को हम समझेंगे संग, और संग आप जानते हो संग का मतलब होता है दोनों, तो आप संग को समझ लीजिए, सैडल की अपने आप याद हो जाएगी आपको। संग का मतलब संग होता है, जब शादी होती है तो दो की ही होती है, उसमें संग लिखा जाता है, तो संग को मतलब संग, तो ये संग की तो है नहीं, ये सैडल की है, तो संग की के मतलब संग, संग मतलब दो, दो मतलब दोनों में चाबी घाट कटेगा, तो हम संग की से समझ जाएंगे कि संग की में चाबी घाट दोनों में कटेगा, शाफ्ट एवं हब। अब सैडल की है तो दोस्त सैडल की जो होती है इसको हम सैंडल से समझ ले यदि, तो सैंडल जब पड़ती है तो एक ही तरफ से पड़ती है भाई दोस्त, जब कभी लड़ोगे तो सैंडल एक ही तरफ से पड़ेगी, ठीक है ना, आप गलती करोगे तो। तो सैंडल या संख की से थोड़ा अंदाजा लगाइए, तो सैडल की संख की में जब चाबी घाट दोनों में कट गया तो सैडल की में चाबी घाट केवल एक में ही कटता है, पुली के हब में कटता है। तो इसमें देख लेता हूँ मैं शाफ्ट और हब दोनों में, तो पहला आंसर गलत हो जाएगा, केवल शाफ्ट पर गलत हो जाएगा, केवल हब में काटा जाता है, तो इसका सी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। आप संख की से अंदाजा लगाएंगे, संग से, संग में दोनों में कटेगा, सैडल की में केवल एक में कटेगा, वो भी पुली के हब में या गियर के हब में। टेपर की मोटाई में टेपर होती है तो उसका अनुपात क्या होता है, जो हमारी चाबी होती है वो इस तरीके से मोटाई में टेपर होती है, जैसे मैं बना के बता देता हूँ, इस तरीके से एक चाबी रहती है, इस प्रकार से मोटाई में टेपर होती है, जैसे मैंने अभी एक चाबी बनाई, ये मोटाई है इसकी, ये मोटाई में टेपर होती है, धीरे धीरे कम होती चली जाती है। तो इसमें जो टेपर की होती है उसका अनुपात जो होता है एक अनुपात सौ होता है। तो इसमें देख लीजिए एक अनुपात सौ दिया गया है, फर्स्ट आंसर ये आंसर में वही सारे आंसर जो हैं ये सारे आंसर गलत हो जाएंगे, एक अनुपात। यदि इसमें राउंड टेपर की होता है तो उसका आंसर एक अनुपात पचास हो जाता। लेथ बेड बना होता है तो लेथ बेड आप सब लोग जानते हैं इसमें कंप्रेसिव पावर सहन करने की शक्ति होना चाहिए, क्योंकि लेथ पर भारी भारी जॉब बांधे जाते हैं। तो यदि तो दबाव शक्ति को सहन करेगा तो अच्छा होगा। तो दबाव शक्ति कास्ट आयरन में अच्छी होती है, तो इसका बी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन ये mild steel, high carbon steel और एल स्टील, ये तीनों आंसर गलत हो जाएंगे।
स्टैटिक टेस्ट वह होता है जिसमें, तो दोस्त हमें इसमें बताना है कि स्टैटिक टेस्ट क्या होता है। तो स्टैटिक टेस्ट मैं आपको बता देता हूँ। स्टैटिक का मतलब होता है रुका हुआ, और एक टेस्ट होता है डायनेमिक टेस्ट। वो डायनेमिक इस मेरे इस वीडियो में आएगा तो ठीक है, नहीं आएगा तो कोई दिक्कत नहीं। जो एक डायनेमिक टेस्ट होता है, ये डायनेमिक टेस्ट क्या रहता है, वो चला के टेस्ट किया जाता है। मैं मुंह से बोल देता हूँ डायनेमिक टेस्ट जो चला। तो स्टैटिक टेस्ट में रुकी हुई अवस्था में आप चेक करते हैं, तो इसमें जो है बी आंसर राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि फर्स्ट आंसर में वो मशीन को चला रहा गलत हो जाएगा। मशीन को बिना चलाए फ्लैटनेस, अलाइनमेंट, समांतरता चेक की जाती है, तो इसका सेकेंड आंसर राइट आंसर होगा। इसके बाद भौतिक जांच रंग रूप से कोई मतलब नहीं होता है, सभी इसका आंसर होगा नहीं, इसलिए सेकेंड आंसर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नई मशीन की पैकिंग खोलने के बाद इसमें क्या करना चाहिए? जब हमने किसी मशीन की पैकिंग खोल ली है तो उस पैकिंग को खोलने के बाद हम क्या करेंगे, उसको तुरंत इंस्टॉल कर देंगे। तो पहला आंसर गलत है भाई, तुरंत इंस्टॉल हम नहीं करते, उसको जांचते हैं, चेक करते हैं। मशीन की आवश्यकता हो तो उसे स्थापित करना चाहिए, आवश्यकता की इसमें कोई बात नहीं है। हम इसमें सी आंसर सही करेंगे। सप्लायर ऑर्डर आपूर्ति आदेश के अनुसार मशीन के सभी मुख्य भागों व सहायक पुर्जों, जुगाड़ों का मतलब होता है उपसाधन को चेक करना चाहिए, क्योंकि हमने जो ऑर्डर किया था वो हमारे बॉक्स में आया कि नहीं आया, इसलिए इसका सी आंसर राइट आंसर होगा। मशीन का निरीक्षण करवाएंगे, गलत आंसर हो जाएगा, इसका सी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। कोई सिलेंड्रिकल पिन है दोस्त, उस पिन में ये साइज इस तरीके से लिखा हुआ है, तो ये मैं बता देता हूँ कि इसका जो दस होता है ये व्यास रहता है और बीस होता है ये लंबाई होती है, और एच एट जो होती है ये शाफ्ट की टॉलरेंस लिखी गई है। अब आप कहोगे कि भैया इसमें कैपिटल एच क्यों नहीं लिखा गया है, तो दोस्त जो शाफ्ट होती है उसको स्मॉल अक्षर से दिखाया जाता है और जो होल होता है, होल होता है कोई उसको कैपिटल अक्षर से दिखाते हैं। तो स्मॉल एच एट जो है ये शाफ्ट की टॉलरेंस का ग्रेड है। ट्वेंटी एम एम जो है ये हमारा शाफ्ट का व्यास है और दस एम सॉरी ट्वेंटी एम एम है जो हमारी पिन की लंबाई है और दस एम एम जो है ये हमारा जो पिन है उसका व्यास है, क्योंकि लंबाई अधिक होती है दोस्त, इसलिए बीस एम एम जो है लंबाई कहलाएगी, जो मैंने गलती से बोल दिया था। तो हमें बीस का बताना है, तो बीस क्या होगा दोस्त, हमारी पिन की जो लंबाई होगी ये हमारी बीस एम एम पिन की लंबाई होगी। तो बीस का पूछा गया था, दस का नहीं पूछा था। Pull dowel pin straight dowel pin की तरह होती है। तो दोस्त जो एक डबल पिन आपने सुनी होगी, तो डबल पिन का एक प्रकार एक पुल डबल पिन है और एक स्ट्रेट डबल पिन है। तो इसके मैं अंतर बताता हूँ। ये ये कह रहा है कि pull dowel pin straight dowel pin की तरह होती है, बिल्कुल होती है, लेकिन अंतर क्या होता है इसमें, तो दोस्त मैं पुल डबल पिन को आपको पुल से पकड़ना है, पुल पुल का मतलब खींचना होता है। तो ये हमारी जो पुल डबल पिन होती है इस तरीके से रहती है और इसके एक बीच में एक तरफ सेंटर में एक चूड़ीदार होल होता है। तो ये चूड़ीदार होल वाले सिरे को हम बाहर रखते हैं और जो प्लेन वाला अंदर वाला सिरा होता है, जो दूसरा सिरा, इसको हम अंदर कर देते हैं। तो जब हमें इसको निकालना होता है, पुल करना होता है, तो हम इसमें स्क्रू लगाकर इसको निकाल भी सकते हैं और लगा भी सकते हैं, इसलिए इसमें अंदर होता है, इसके एक सिरे पर केंद्र में सुराख बना होता है। तो इसका जो है सी आंसर राइट आंसर होगा।
ये, ये आंसर स्प्लिट वाला गलत हो जाएगा, चैम्फर वाला गलत हो जाएगा, चैम्फर वाली को चैम्फर डबल पिन कहते हैं, डी आंसर गलत हो जाएगा। तो इसका आंसर जो होगा ये सी आंसर राइट आंसर होगा। ये हम पुल से समझेंगे। पुल करना मतलब खींचना, और जब हम किसी चीज़ को खींच सकते हैं तो लगा भी सकते हैं। इस नट की एज्ड हाइट पर स्लॉट कटे होते हैं, यानी कौन सा ऐसा नट है इसकी एज हाइट पर। तो मैं एक नट आपको फटाफट बना देता हूँ। एक मैं हेक्सागोनल नट बना रहा हूँ। इस प्रकार से कोई नट है तो इसके ऊपर जो होल है तो एज हाइट पर स्लॉट। एज हाइट का मतलब होता है कि इस हेक्सागोनल नट के ऊपर एक गोल रिंग रहेगी और इस रिंग के ऊपर स्लॉट बने होंगे। तो जब किसी रिंग के ऊपर स्लॉट बने होते हैं तो उसे हम कैसल नट कहते हैं। कैसल नट उसे बोला जाता है जब किसी हेक्सागोनल नट के ऊपर एक रिंग बनी हो, उसमें स्लॉट बने हो, उसे हम बोलते हैं कैसल नट। तो इसका आंसर जो है कैसल नट। स्लॉटेड नट इसका आंसर नहीं होगा दोस्त, क्योंकि स्लॉटेड नट में उसी फलक पर स्लॉट बने होते हैं। डोम नट में इस प्रकार का गुम्बद बना होता है, गलत हो जाएगा। साइमंड्स लॉक नट, ये साइमंड्स लॉक नट में जो होती है एक नायलॉन की रिंग होती है, तो इसलिए आंसर नहीं होगा। इस वाशर के किनारे को मोड़कर नट को घूमने से रोका जाता है, यानी ऐसा वाशर जिसमें हम नट को लॉक कर सकते हैं किनारे को मोड़कर। तो एक बासर होता है जिसे हम टैप बासर कहते हैं, इस तरीके से बासर होता है, इसमें इस तरीके से टैप बने होते हैं। तो जब किसी नट को इसके ऊपर कस देते हैं तो इसको हम मोड़ देते हैं ऊपर से, तो हमारा नट लॉक हो जाता है। तो इसका सी आंसर राइट आंसर होगा। स्प्रिंग बासर गलत हो जाएगा, लॉक बासर गलत हो जाएगा, प्लेन बासर गलत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में कौन सा एक रेफरेंस सरफेस नहीं है? तो रेफरेंस आप समझ गए होंगे। रेफरेंस का मतलब होता है माध्यम, जो हमारे लिए एक माध्यम या शुद्ध सतह प्रदान करता है उसे हम रेफरेंस सतह कहते हैं। तो हमारी मार्किंग ऑफ टेबल रेफरेंस सतह होती है, बिल्कुल सही आंसर है। सरफेस प्लेट होती है, बिल्कुल सही आंसर। एंगल प्लेट भी जॉब को फिनिश में बांध सकती है, वो भी है। वर्क बेंच हमारी रेफरेंस सतह नहीं होगी, इसलिए हमारा बी आंसर ही राइट आंसर होगा, क्योंकि नहीं पूछा गया था इसलिए बी आंसर होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि दोस्त इसमें वर्क बेंच में जब हम काम करते रहते हैं तो ये हमारी सतह जो होती है शुद्ध नहीं होती, इसलिए रेफरेंस या माध्यम का कार्य नहीं कर सकती है। थर्टी नंबर क्वेश्चन, जब हम तीन सरफेस प्लेटों को एक साथ तैयार करते हैं तो दोस्त ये बहुत ही महत्वपूर्ण विधि है। तीन सरफेस प्लेटों को जब हमें तैयार करना होता है तो हम एक दूसरे के ऊपर इनको रगड़ते हैं और फिनिश करते हैं। पहले हम फर्स्ट को सेकंड पर, फिर दोनों में से थर्ड को फर्स्ट पर, फिर थर्ड को सेकंड को थर्ड पर, तो एक दूसरे के ऊपर इनको हम रगड़ कर तैयार करते हैं। इस विधि को हम व्हील वर्थ का सिद्धांत कहते हैं। वेरी मोस्ट क्वेश्चन है। व्हील वर्थ का सिद्धांत होता है इनको हम एक दूसरे के ऊपर घुमाएंगे तो वो घुमाएंगे मतलब घिसेंगे, इसलिए इसे व्हील वर्थ का सिद्धांत कहते हैं। जिस सतह में हाई स्पॉट अधिक होते हैं उसकी शुद्धता उतनी ही होती, यानी जिस पर छोटे-छोटे स्पॉटों की संख्या जितनी अधिक होती जाएगी, यानी कि छोटे-छोटे छोटे-छोटे स्पॉट रहेंगे, ज़्यादा ऊंचे स्पॉट नहीं रहेंगे, तो वो सतह उतनी अधिक शुद्ध मानी जाती है। यानी हाई स्पॉटों की संख्या बढ़ने पर कोई चीज़ खराब नहीं होती है।
तो हाई स्पॉट अधिक होंगे वो सतह उतनी ही शुद्ध मानी जाएगी। यानी कहने का मतलब कि एक जगह ऊंचा रहेगा, एक हाई स्पॉट रहेगा तो एक जगह से वो ऊंचा दिखेगा जॉब। जब इसमें कई छोटे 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 निशान होंगे तो वो चीज़ हमें ऊंची नहीं दिखाई देगी, क्योंकि उसमें निशान या जो हिल्स हैं वो छोटे छोटे हैं, एक होने से हमें वो अलग ही दिखाई दे जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, बेंच बाइस की जो प्लेट निम्न किस धातु की बनाई जाती है? तो, तो जो बेंच बाइस की जो प्लेट होती है वो टूल स्टील की बनाई जाती है, तो कास्ट आयरन गलत हो जाएगा, गन मेटल गलत हो जाएगा, माइल्ड स्टील गलत हो जाएगा, इसका टूल स्टील जो है राइट आंसर हो जाएगा। बेंच बाइस के स्पिंडल में कौन सी चूड़ी होती है? दोस्तों मैंने इसमें एक क्वेश्चन के साथ दो क्वेश्चन दिए हैं क्योंकि आपका डाउट क्लियर हो जाए। तो बेंच बाइस का भी आंसर आए तो आप वर्गाकार चूड़ी लगाएंगे, और जिस बाइस का गाइड नट आधा होता है यानी जिसमें हाफ नट लगा होता है उसे हम बोलते हैं क्विक रिलीज बेंच बाइस। उस बेंच बाइस को हम जल्दी से बंद कर सकते हैं, उसमें लीवर लगा होता है, हम नट को दबा करके एकदम धक्का देके पूरे के पूरे हम मोबाइल जो को एक बार में एकदम में बंद कर देते हैं। बाद में हम उस लीवर को छोड़कर हैंडल को घुमाकर प्रेशर देते हैं। तो इस तरीके से मैंने दोनों क्वेश्चन आपको बता दिए। बहुउत्पादन में किस का उपयोग वर्क पीस को पकड़ने के लिए किया जाता है, क्लैम्प करने के लिए किया जाता है? तो ये बहुमात्रा में, तो ये बहुमात्रा तो ये नॉर्मली है। आप ये पकड़, ये समझिए, इसमें एक क्वेश्चन को पकड़िए कि वर्क पीस को क्लैम्प करता है। तो मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ कि वर्क पीस को क्लैम्प करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, फिक्सचर का उपयोग करते हैं। तो आप हमारे पुराने वीडियो देखने के लिए हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं और आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। और यदि आपको बाद में हमारा वीडियो अच्छा लग जाए तो आप हमारे चैनल Fitter Fighter को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि इसमें आपका कोई घाटा नहीं है, आपको फ़ायदा ही फ़ायदा है और हमें तो दोस्त फ़ायदा ही है। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन जो है, पाइप निम्न में से स्टैंडर्ड लंबाई में बने होते हैं, यानी जो हमारा जीआई पाइप रहता है, इस दोस्त ये जीआई पाइप मैंने बोलना छोड़ दिया है, जो जीआई पाइप रहते हैं वो किस लंबाई में पाए जाते हैं? तो आपको मालूम है जो हमारा जीआई पाइप, जो लोहे का पाइप घर में पाइप फिटिंग, पानी की फिटिंग में लगता है, वो बीस फुट लंबाई में होता है। यानी कितना फुट रहता है? बीस फुट। बीस फुट की जो स्टैंडर्ड लेंथ होती है वो छः मीटर पाई जाती है। लेकिन प्लास्टिक का जो पतला वाला पाइप रहता है जिसको हम पानी की जगह में यूज करते हैं वो दस फुट लंबाई में अवेलेबल होता है। तो ये ध्यान रखना है, तीन मीटर में आता है जो छोटा पतला वाला पाइप आता है जिसे हम पानी के लिए यूज करते हैं वो हमारा तीन मीटर में आता है, और जो जीआई पाइप लोहे का आता है वो छः मीटर में आता है। नंबर ड्रिल साइज यानी कि नंबर साइज ड्रिल जो होते हैं वो कितने नंबर में मिलते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन, इसमें मैंने तीन क्वेश्चन दिए हैं एक साथ। तो नंबर ड्रिल जो हमारे होते हैं दोस्त वो जीरो से अस्सी नंबर तक नंबर ड्रिल पाए जाते हैं। किसी किसी किताब में एक से अस्सी नंबर भी दिया गया है, तो इसमें कन्फ्यूजन होने वाली बात नहीं है। जीरो से अस्सी नंबर आप सही कीजिए, तो इसमें कभी कभार मिस्टेक भी हो सकता है। तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, नंबर साइज में सबसे अधिक बड़ा ड्रिल कौन सा होता है? तो दोस्तों इसमें जीरो नंबर सबसे अधिक बड़ा ड्रिल होता है। और नंबर साइज में सबसे छोटा ड्रिल कौन सा होता है? तो अस्सी नंबर जो होता है वो सबसे छोटा ड्रिल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, लैपिंग करने से पार्ट की सतह पर ऊंचे स्थान होते हैं, यानी हमें लैपिंग करना है तो ऊंचे की पार्ट की सतह पर ऊंचे निशान, ऊंचे स्थान होते हैं। तो ऊंचे स्थान जो पार्ट की सतह पर होना चाहिए, तो ऊंचे जब हम किसी सतह पर लेपिंग कर देंगे तो ऊंचे स्थान कम होना चाहिए या अधिक होना चाहिए, तो ऊंचे स्थान कम हो जाते हैं। तो इसका जो है हमारा फर्स्ट आंसर राइट आंसर होगा। जब हम किसी सतह पर घिसाई कर देंगे तो ऊंचे वाले स्थानों की संख्या कम हो जाएगी। लैप निम्न में से किस धातु के नहीं होते हैं, यानी हमें ये बताना है कि लैप किस धातु के नहीं होते हैं। तो मैं पिछले वीडियो में बताया था कि लैपिंग करने वाली जो हमारा टूल होता है उसको कभी भी जॉब की धातु से हार्ड नहीं होना चाहिए, अर्थात यदि वो जॉब की धातु से हार्ड हो जाएगा तो हमारे जॉब की धातु को काटने लगेगा, अर्थात चार्ज चार्ज हो जाएगा। तो हमारी लैप की धातु सॉफ्ट होनी चाहिए। तो देख लीजिए इसमें सॉफ्ट कौन कौन सी दी गई है। तो देखिए इसकी तो धातु होगी, जे भी होगी, ये भी होगी। तो इसका जो फर्स्ट आंसर राइट आंसर हमारा होगा हाई कार्बन स्टील कभी भी लैब की धातु का नहीं होगा, अन्यथा अगर हम हाई हाई स्पीड स्टील का उसको बना देंगे या हाई कार्बन स्टील का हम बना देंगे तो ये हमारा जॉब को घिसाई ना करके उसको काटना स्टार्ट कर देगा। इसलिए इसको हम सॉफ्ट धातुओं से बनाते हैं, पीतल, तांबा, एल्युमिनियम से बनाते हैं। कभी भी इसमें नहीं दिया गया था, इसलिए ये आंसर इसका राइट आंसर होगा दोस्त। पियरलाइट स्ट्रक्चर में फेराइट और सीमेंटाइट का मिश्रण होता है। तो दोस्त जो पियरलाइट होता है ये हमारे लोहे का स्ट्रक्चर होता है, तो इसमें सतासी परसेंट जो होता है ये हमारा फेराइट होता है और तेरह परसेंट सीमेंटाइट होता है। अभी ऑप्शन देख लीजिए, इसमें सतासी का आंसर नहीं दिया गया है, तो ये जो है तीन आंसर गलत हो जाएंगे। लगभग लगभग में हमारा ये आंसर राइट आंसर हो जाएगा। अट्ठासी दिया है, बारह दिया है, इसे टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपका आंसर राइट आंसर होगा। ऊष्मा उपचार की एक ऐसी विधि जिसमें धातुओं के गुणों में आवश्यकता अनुसार बदला जाता है, यह गुण कौन से होते हैं? यानी जो हमारा हीट ट्रीटमेंट होता है, ऊष्मा उपचार होता है, इसमें हम धातुओं के कौन से गुणों में बदलाव करते हैं। तो दोस्त धातुओं में तीन गुण होते हैं, भौतिक गुण, यांत्रिक गुण, रासायनिक गुण। तो कभी भी हम रासायनिक गुण में परिवर्तन नहीं कर सकते हैं। भौतिक गुण में भी दोस्त हम परिवर्तन नहीं कर सकते, क्योंकि हमने पढ़ा है कि भौतिक गुण स्थायी होते हैं ना, कभी बदला नहीं जा सकता है। तो कौन से गुण में हम परिवर्तन कर सकते हैं? यांत्रिक गुण में परिवर्तन हम कर सकते हैं, क्योंकि यांत्रिक गुण स्थायी नहीं होते हैं। हाइपोयूटेक्टॉइड स्टील में कार्बन की मात्रा क्या होती है? इसमें भी मैंने दो क्वेश्चन इसीलिए दिए हैं ताकि आपको दोनों समझ में आए। तो इसको हाइपो और हाइपर दोनों में बता देता हूँ। एक है हाइपर यूटेक्टाइड स्टील, और एक होती है हाइपो यूटेक्टाइड और एक होती है यूटेक्टाइड जो इधर नीचे लिखी गई है। तो एक नंबर में इसको दे देता हूँ, दो नंबर में इसको दे देता हूँ और तीन नंबर इसको दे देता हूँ। मैं तीनों बता देता हूँ। हाइपर, हाइपर, हाइपर का मतलब होता है अधिक, तो इसमें जो कार्बन की मात्रा होती है वो 0.8% से अधिक होनी चाहिए, यानी 0.8% से क्या दी, क्या अधिक है, 0.9 हाइपर यूटेक्टाइड, तो इसका आंसर डी आंसर हो जाएगा। अब मैं बताता हूँ हाइपो यूटेक्टाइड, तो जो हाइपो यूटेक्टाइड होती है इसमें 0.8% से कम होती है, इसमें जो मात्रा होती है वो 0.8% से कम, ध्यान रखना है आपको। और जो यूटेक्टाइड स्टील होती है इसमें कार्बन की मात्रा एक्यूरेट 0.8% होती है। तो मैंने तीनों आपको बता दिए, यूटेक्टाइड में 0.8%, हाइपर, हाइपर मतलब ज़्यादा तो 0.8% से अधिक, hypo, hypo H Y P O, hypo, hypo में परसेंटेज कम रहेगा तो 0.8% से कम। तो ये तीनों क्वेश्चन आपको अच्छे से याद करके रखने हैं। माइल्ड स्टील की केस हार्डनिंग की जाती है तो उसका जो माइल्ड स्टील का जब कभी केस हार्डनिंग होता है, जैसे मान लीजिए हम इस जॉब का केस हार्डनिंग कर रहे हैं, किसका, माइल्ड स्टील का, तो इसके केस हार्डनिंग कर रहे हैं तो ये कोर की बात कर रहा है। अब कोर किसे कहते हैं, कोर होता है इसके बीच में। तो जब हम दोस्त केस हार्डनिंग करेंगे तो कोर तो हार्ड होगी नहीं, कोर इसकी हार्ड नहीं होगी, कोर नर्म रहेगी। तो इसमें लिखा पूरा हार्ड, तो इस केस हार्डनिंग में पूरा हार्ड नहीं होता है, भंगुर कभी नहीं होगा, तो ये नर्म और चिमड़ा। तो इसका बी आंसर राइट आंसर होगा कि इसकी जो बीच वाला जो मेटल रहता है, अंदर का जो मेटल होता है उसे हम कोर कहते हैं। और कोर जब हम केस हार्डनिंग करेंगे तो अंदर नर्म एवं चिमड़ा रहेगा, डक्टाइल रहेगा, सॉफ्ट रहेगा, ऊपर ऊपर हार्ड होगा केवल। तो इसका बी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। गैस नाइट्राइडिंग में माइल्ड स्टील पार्टों को 500 डिग्री सी तक गर्म करके गैस को गर्म पार्ट में प्रवाह किया जाता है। यानी देखिए इसमें इतना सारा क्वेश्चन को घुमाया है तो आपको घूमने की ज़रूरत नहीं है, आपको इसमें नाइट्राइडिंग देखना है बस। तो नाइट्राइडिंग में हम अमोनिया गैस का यूज करते हैं दोस्त, नाइट्राइडिंग में अमोनिया गैस देख लीजिए, इसमें C answer right answer ammonia, right answer ammonia होगा, आपको परेशान नहीं होना। 500 हो, 550 डिग्री सी हो, लेकिन नाइट्राइडिंग लिखा है, अमोनिया राइट आंसर हो जाएगा। एल्युमिनियम एक नॉन फेरस मेटल है जिसमें निम्न में से किसका प्रयोग नहीं किया जाता। यानी हमारा एल्युमिनियम जो होता है ये नॉन फेरस मेटल, ये आपको मालूम है, इससे कोई दिक्कत नहीं। तो इसका प्रयोग किस में नहीं किया जाता है, तो दोस्त इसका पेंट बनाने में होता है, खाना पकाने वाले देखो भगोनी इससे बनती है जिसमें हम दूध को उबालते हैं, दरवाजे खिड़कियों के फ्रेम बनते हैं। आज के समय में एल्युमिनियम की फिटिंग जो है खिड़कियों में सबसे अधिक हो रही है। तो दोस्त इसका पीतल बनाने में उपयोग नहीं होता, इसलिए इसका आंसर जो होगा डी आंसर होगा। तो उसमें टिक लगा देता हूँ, इससे आप परेशान मत होइए, इसका नहीं वाला आंसर है, इसलिए डी आंसर राइट आंसर होगा, क्योंकि पीतल में होता है कॉपर प्लस जिंक, इसलिए एल्युमिनियम का इसमें यूज नहीं होता है।
बीआईएस के अनुसार ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बीआईएस, बीआईएस का फुल फॉर्म मैं बता देता हूँ, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड। नीचे भी बीआईएस लिखा गया, इसका मतलब ये ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड है। इसमें कुल कितने प्रकार के होल होते हैं, कुल कितनी प्रकार की शाफ्ट होती है, तो दोस्त इसके दोनों के आंसर साढ़े तीन सौ आंसर होगा, क्योंकि जितने होल होंगे उतनी शाफ्ट होंगी। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो है कितने होल होंगे, इसका आंसर डी आंसर हो जाएगा हमारा, और दूसरे वाले कितने होल होंगे, इसका ए आंसर साढ़े तीन सौ आंसर हो जाएगा। यानी कितने प्रकार के होल होते हैं और कितने प्रकार की शाफ्टें होती हैं, इंडियन स्टैंडर्ड के अनुसार साढ़े तीन सौ प्रकार के कुल होल बने होते हैं। अब इसके बाद बीआईएस के बाद ये आ गया बीएसआई। तो बीएसआई का मतलब होता है ब्रिटिश स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूशन, दोनों का ब्रिटिश ही मतलब है। तो ब्रिटिश के हिसाब से हमारे 21 प्रकार के जो फिट होते हैं, हमारे 21 ग्रेड के फिट और 16 ग्रेड की हमारी टॉलरेंस रहती है। आपको ध्यान रखना है, हमारे ब्रिटिश में 21-16 चलता है और इंडिया का मैं लिख देता हूँ, इंडिया में जो चलता है पच्चीस पच्चीस अठारह चलता है। ये दोनों आपको याद रखना, इक्कीस सोलह पच्चीस अठारह। पच्चीस अठारह कितने में होता है, पच्चीस अठारह जो होता है ये होता है बी आई एस सिस्टम में, और जो इक्कीस सोलह मैंने ऊपर लिखा है ये होता है बी एस आई सिस्टम में। इक्कीस ग्रेड के फिट और सोलह ग्रेड की टॉलरेंस। तो इसका जो फर्स्ट आंसर हो जाएगा हमारा, इसका आंसर डी आंसर हो जाएगा, और नीचे वाला टॉलरेंस का सोलह ग्रेड की टॉलरेंस, इक्कीस ग्रेड के फिट और सोलह ग्रेड की टॉलरेंस होती है दोस्त, ये राइट आंसर हो जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है इक्कीस सोलह पच्चीस अठारह, इक्कीस ग्रेड के फिट और सोलह ग्रेड की, हाँ हाँ दोस्त सही है, मैं भी थोड़ा कंफ्यूज हो रहा था। 21 ग्रेड के फिट और 16 ग्रेड की टॉलरेंस ब्रिटिश में, और इंडिया में 25 ग्रेड की, 25 ग्रेड के फिट और 18 ग्रेड की टॉलरेंस है। इस प्रकार की बेयरिंग में स्लीव प्रेस फिट होती है और इसका उपयोग मिसअलाइनमेंट के लिए किया जाता है। तो दोस्त इसमें जो स्लीव लिखा है ये प्रेस फिट, ये आपको थोड़ा कम समझ में आ रहा होगा, लेकिन इसका प्रयोग मिस अलाइनमेंट के लिए किया जाता है। तो मिस अलाइनमेंट वर्ड से आप समझ जाओगे। तो आप देखिए किस, किस ऑप्शन में दिया है, तो बुश बेयरिंग में मिस अलाइनमेंट नहीं होता है, सॉलिड बेयरिंग में मिस अलाइनमेंट नहीं होता है, तो इसे नहीं वाले आंसर हो जाएंगे, दोनों क्रॉस हैं। इसके बाद सेल्फ अलाइनिंग बुश बेयरिंग और एडजस्टेबल स्लाइड बेयरिंग। तो देखिए अलाइन जो पहले देखिए इसमें ऊपर वाला जो ऑप्शन है, जो बी ऑप्शन, ये राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि इसमें दिखा गया है। देखिए इसका उपयोग मिस अलाइनमेंट के लिए किया जाता है, तो इसका बी आंसर राइट आंसर होगा, सेल्फ अलाइनिंग बुश बेयरिंग। तो बी आंसर इसका राइट आंसर टिक करेंगे, एडजस्टेबल स्लाइड इसका राइट आंसर नहीं होगा।
कारपेंटर बाईस की स्पिंडल में चूड़ी कटी होती है। तो दोस्त कारपेंटर बाईस जो होता है हमारी, उसमें हमारी स्क्वायर थ्रेड नहीं होती है, इसलिए हम बर्म थ्रेड गलत आंसर हो जाएगा, स्क्वायर थ्रेड गलत आंसर हो जाएगा, इसमें सौ टू थ्रेड इसका राइट आंसर हो जाए। क्यों होता है दोस्त मैं बता देता हूँ, क्योंकि कारपेंटर जो होता है वो एक तरफा दबाव लगाता है, जब भी छिलाई करता है, किसी भी लकड़ी की छिलाई करता है तो एक तरफा दबाव होता है, वो एक तरफा दबाव को सहन करने के लिए सौ टू थ्रेड सबसे बेटर थ्रेड होती है, एक्वी थ्रेड गलत आंसर हो जाएगा इसका। निम्न में से कौन सा विनिमयशीलता का लाभ नहीं है? तो विनिमयशीलता जो होती है दोस्त हमारी, वो इंटरचेंजेबिलिटी होती है। इंटरचेंजेबिलिटी का मतलब होता है एक पुराने पार्ट को निकालकर नए पार्ट लगाने को हम विनिमयशीलता या इंटरचेंजेबिलिटी कहती है। तो इसका लाभ नहीं है। देखिए दोस्त इसमें नहीं लिखा हुआ है, तो देख लेते हैं हम, इसमें ट्रायल और एरर विधि अपनानी पड़ती है। तो दोस्त यही आंसर है, यही लाभ इसका नहीं है, इसमें हम ट्रायल नहीं करते हैं तो इसका राइट आंसर ये आंसर हो जाएगा। इस पर मार्केट में उपलब्ध होते हैं, तो ये तो है, ये तो है। पार्टों की कीमत कम होती, ये भी अच्छा है, उत्पादन बढ़ता, ये भी सही है। तो इसमें नहीं बताता, नहीं बताना है, इसलिए हमारा फर्स्ट आंसर जो है नहीं के हिसाब से फर्स्ट आंसर राइट आंसर हो जाएगा। और अगर ये बोलता है तो ये तीनों नीचे वाले तीनों आंसर हैं। मल्टीपल भी बेल्ट का उपयोग करते हैं। देखिए इसमें दोस्त समझने वाला क्वेश्चन है, मल्टी वी बेल्ट का उपयोग किया जाता है, कब किया जाता है मैं बता देता हूँ। इस प्रकार से एक पुली होती है, एक ड्राइवर पुली रहती है और एक नीचे जो है ड्रिवन पुली होती है, इस मल्टी वी बेल्ट होती है। इसमें हम दो या तीन बेल्टों को एक साथ चढ़ा देते हैं, तो इसमें हम आरपीएम को चेंज नहीं कर सकते हैं दोस्त। आरपीएम को चेंज करते हैं हम कोन पुली में। ये हमारी जो पुली है ये मल्टी वी बेल्ट पुली है, कोन पुली नहीं है, तो इसमें हम आरपीएम को चेंज नहीं करते हैं। अब इसमें तीन चार बेल्ट हम क्यों चढ़ाते हैं, इसलिए चढ़ाते हैं क्योंकि लोड वाला काम रहता है, अधिक लोड वाला। हम देख लेते हैं इसमें ऑप्शन, अनेक गतियों के लिए ये आंसर गलत हो जाएगा। एक गति के लिए दोस्त एक ही गति इसमें मिलती है, तो इसका बी आंसर राइट आंसर होगा। अभी हम नेक्स्ट पढ़ते हैं, हल्के भार के लिए गलत हो जाएगा, उपरोक्त सभी होगा नहीं, तो इसका बी आंसर राइट आंसर होगा। एक गति ही स्थानांतरित करता है, ये गति को चेंज हम नहीं कर सकते हैं। या इसमें एक ऑप्शन होता भारी लोड के लिए तो वो आंसर हो जाता, या एक गति के लिए तो इसका बी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्त बहुत बहुत धन्यवाद मित्र, थैंक यू वीडियो देखने के लिए। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल Fitter Fighter को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, ताकि हमारा मनोबल बढ़ा रहे। Okay, bye bye.